एलो एवरीवन कैसे हैं आप सभी लोग आशा है कि आप बहुत बहुत अच्छे होंगे आज 29 मई और 29 मई साल 2024 के हर्याना करेंट अफेर इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आप सभी को रादे रादे मेरे पैरे बच्चो सेशन के सुरुवात करते हैं स्टार आएक्यू अप्लिकेशन पर आप लोगों को मंजिल बैच मिल जाएगा ICT प्लस में जीके आप लोगों को दोनों इसके अंदर मिलेगी और स्टार आएक्यू एजुकेशन टेलिग्राम चैनल पर मैंने पिछले सभी दिनों के करेंट अफेर जो वीडियो के पीडियफ है वो शेर कर दिये हैं अगर आपने उसे देखना है तो आप स्टार आएक्यू एजुकेशन टेलिग्राम चैनल जोइन कर लो और रिमेनिंग जो भी होंगे मैं उनको भी शेर कर दूँगा और बहुत जल्द आप लोगों के लिए मैं जो ना यह मन्त पूरा हो जाए फिर म में मन्त के 81-5 महिनी के करेंट अफेर का एक कंपाइल्ड वीडियो बना दूँगा ताकि आप लोगों को दिकत ना हो असानी से आप वेरी पॉर्टन कि उस्तों को स्लेक्ट कर पाओ और याद कर पाओ मैं आपको यहीं पर एक हिदायत और दे देता हूं बहुत सारे जब पेपर आएगा तभी वो भागेंगे दोडेंगे आप रेगुलर ऐसे पढ़ते रहिएगा ठीक है और इसी तरीके से यूं तो चाहूं तो अभी मेरा ही दिल जानता है कि इतने मुस्किल से हरियाना कर इंटर बनते हैं और कभी-कभी तो मिस्ट भी हो जाते हैं क्योंक परसंट लगा रहा हूं कि आप लोगों की रेगुलरिटी बिल्कुल ब्रेक ना हो और आप इसको अच्छे तरीके से बनाए रखें रेगुलरिटी को ताकि अभी आपकी इलेक्शन के जस्ट पात देखना क्योंकि हर्याना में इलेक्शन थो होने बाकी है मेजर तो वही सम करती गंगा में हाथ दो लेना पर उसके लिए आप लोगों की प्रिपरेशन होना बहुत जुरूरी है वन नाइट फाइट नहीं की जा सकती है इस बात को मान लो अगर मान सकते हो तो थोड़ा समय आपके पास में हैं और इस समय को आप यूटिलाइज कैसे कर सकते हो अपन में current affairs subject है और हुटली यहीद पर पढ़ सकते हो अप्रैल मनत के पूरे current affairs का वीडियो आज रात को 10 बज़े का session होगा मतलब यह आप को आज 30 मही को ठीक एक rapid fire round होगा उसमें, और बाकी गोर subject आपके पास में, mathematics है, reasoning है, हिंदी है, English है, limited syllabus है कर प्रपरेशन करोगे तो, अभी से लग जाओ, समय आपके पास में है, घर से बाहर निकलना वैसे नहीं होता है, और नहीं निकलने का कुछ ऐसा logic बनता है, offline coaching का कोई आज के time पे मुझे लगता की कोई मतलब बनता है, कहीं जाने की need भी नहीं है, चुकि online resources इतनी जादा आपको available है, आज के time पे क्या चीज ऐसी है, जो आपको YouTube पे available नहीं मिलेगी, बसरते आप लोग उसको खोजना चाहो, या उसको पढ़ना चाहो, ठीक है, जहां आपका मन लगे, वहां जादा है, एक्चुली, ठीक है ना, तो वो उनके हेर फेर में मताईएगा, बहुत जादा, कोसिस करिएगा, बुक्स लीजिएगा, ठीक है ना, और बुक्स के थ्रू ही पढ़ाई करिएगा, वो यह होता है कि कई बार कोई particular topic नहीं समझ में आता, विमालो, example से आप लोग history पढ़ रहे हैं और history में आपको विदांग नहीं समझ में आया, ठीक ना, कि सर विदांग क्या होते हैं, कितने विदांग है, कल्प क्या है, सर, चंद क्या होता है, सर, यह क्या चीज़े हैं, तो ऐसा particular topic है, वो तो आप पूछ सकते हो, या उसको सर्च कर सकते हो, मुझ से भ पर करिएगा, अगर सरकारी नोकरी लगना चाहते ही हो, तो otherwise plan B आपके पास में है, तो well and good को issue नहीं चलते रहिएगा, सला है मेरी आपको, और मैं यह सला इसलिए दे रहा हूँ, क्योंकि समय समय पे mentorship करना बहुत जुरूरी है, ऐसा नहीं कि कलास ली करेंट अफेर का video पांच मेंट में रिकोड किया, भाग गया, नग पूरे नहीं करनी है, ना ही मुझे आपको भी अच्छे से जानते हो, इतन संसकारी वही ठीक है, बड़ी अच्छी गनीमत है कि अपने चैनल पर फालतों के बकवास लिखने वाले नहीं है, वैल्यूबल लोग हैं सारे के सारे, राइट, चले आगे बढ़ते हैं, और कल आप से एक सवाल पूछा था मैंने, और इस सवाल का ठीक अंसर क्या रहेगा, इस सवाल का ठीक अंसर आप लोगों ने दिया भी था वैसे कि हमारा जो नेगिटिव पॉपॉलिशन टाइम था, आप लोगों को साइध ये अच्छे से पता होगा कि हमारे भारत के अंदर ना पॉपॉलिशन ग्रोथ है, कितने सालों के बाद में देखी जाती है, हर 10 साल क के बाद में दिखते तो हैं हम लोग अभी 2021 वाला आंकड़ा आप लोगों को नहीं दिखाई दिया, COVID की वज़े से नहीं दिखाई दिया गया, ऐसा कह रहे हैं, बाकि CEA भी कारण है, हमेशा जितने भी 10-10 सालों के आंकड़े आये थे ना, उनमें हमेशा पोजिटिव ग्र जा था, और बहुत सारी बीमारियों के भी कारण रहे थे, तो इस टाइम पे हम लोगों नेगिटिव पॉपलिशन ग्रोथ देखने को मिला था, ठीक है, उसके बाद में अभी ऐसा कभी नहीं हुआ है, हर्याना के किस जिले की सीमा से सटे राजस्थान के गाउं धिलकी में हर्याना, आठवी स्ताबदी की तिर्थंकर महावीर की मूर्थिया मिली है, कोन से जिले के अंदर, सिर्सा जिले के अंदर ये मूर्थिया मिली है, और सिर्सा का राणिया चेतर है, ये भी जैन धर्म का चेतर है, पुराता तो विद के अनुसार सिर्सा जिला कभी जैन धर् ही और शिर्षा का रानिय च्छेत्र यह भी जयन ध्रम से संबंदित पुराने काल की मूर्तिय natomiast यह पर आउलेडि मिल चुकी है जैसे जयन ध्रम के तृतंग पर उलसमें की मूर्ति मिली है और हर्याना के अंदर पुरा ततव विभाग के निदेशक कोन है बुनानी भटाचारे है यह याद रखना है यह उप निदेशक है एक्चुली ठीक है यह तो ही पहली बात दूसरी बात आप लोगों को अब यह याद रखनी है कि जैन धरम जो है जैन धरम या जैन को आगम के नाम से जानते हैं एक भगवती सुत्र के बारे में आपने कभी साइज सुना हो तो भगवती सुत्र भगवती सुत्र क्या है यह महावीर स्वामी के जीवन के बारे में बताई गई चीजे हैं ठीक ना महावीर स्वामी जो है महावीर स्वामी उन महावीर स्वाम करは जेइन धार्म का जो अरखलय को सुरुवाती सामेरा वह सारा कल्प सुत्र में बाकी 24 चोबिस तर्खकर dal São कि भी चरे शीन प्राप्प को प्राप्त कर लिक्यस को तरफल कर जुशा है किस्को पता है ऑप कहते हैं अ अब को मरने के बाद किसको पता है ंरक हैINGक्स immerं कभी भी एक बी बार तश्णा नहीं आई हो य29 मतलब होता है कि आपको चीजोंको collect करनी के हिच्छा यिई हो जांगतर हो जयसे अपको शुपन संग्रह करते अशिनτα ना करियें का हम सब ही इसी से प्रिए करते है। तोय द degree को है खाना खा लिया शाम का भी लिए तो thank 25-26 नंबर पे बद्र बाहू और स्थुल भद्र थे तो कहते हैं कि उनके बीच में विवाद हुआ था एक बाराकाल पढ़ा था उत्तर भारत में तो दक्षिन भारत में जाने के लिए और बाद में फिर वापिस आये तो वस्तरों के लिए विवाद हुए थे ऐसा मैंने हिस् आई ही ना हो तो यह याद रखना अच्छा एक बात सिर्सा से रिलेटेट भी हम दोगों को थोड़ी चीज़े याद कर लेनी चीए सिर्सा अभी वैसे थोड़ी दिनों से न्यूज में चल रहा है क्योंकि गर्मी जादा चल रही है यहां पर और सिर्सा की स्थापना कब थे हैं ये सेप्टमबर 1975 को और सिर्सा का एरिया बहु जादा मदब हर्याना का सबसे वड़ा जिला है 4270 कीलोमेटर का एरिया है अकेले सिर्साज जिले का ही है और सिर्सा इंदर जो एक आरिकसिस सीट है रिजव City है 발ल है Weird सीट है काला वाली थीर्या काला वाली एह आर्इ प्मेद करना तो इसके अलावा लीला धर दुखी संगराले नाम से है के हैं है कई बार पिप्रों में आया है इसलिए फेमस बोल रहा हूं है लिलाधर दुखी समारक लिलाधर दुखी समारक ये भी कहां पे ये भी सिर्शा के अंदर है ठीक है ना इसके अपना साल 2001 सबसे पंदर ना इसके अलावा चोदरी देविलाल जी का गाउं है ना वो भी कौन सा था लोक राज लोक लाज से चलता है हो बाद के उप़धानमंत्री बनेते माफ किया था तो काफ़ एक अरहं उसके लावा हरियाना Ç nenा के अनदर श्रसा के अंदर जो है और आपको एक गुर्धवारा याद करना है जो जुब इपरों में आ आ चुका संबंदिद्र इसके अलawa एक आलाबाद जगह यहां पर आल अलनाबाद किसलिए जादूगर संकर समराट के कारण घुमस है एक गुरद्वारा और चिल्ला साहिब यह भी सिर्साम है इसलिगा और सिंग सभाइए हलांकि एर्याना के और बी जिलों में लेकिन चिल्ला और चोर्मारिये दोनों सिर्षा के अंदर ही है एक युनिवस्टी भी है सिर्षा की जिसका आपको याद होगा CDLU चोदरी देविलाल युनिवस्टी है CDLU कब बनी थी आयाद आपको साल 2003 के अंदर बनी थी पांच अपरेल 2003 को बनी थी यह वाली ठीक है यहां का प्रेटंस तल भी आपको साइद याद होगा कौन सा है से अग्ला सावाल है कि हर्याना में थाकमान बढ़ने के साथ हाली में किस वन में आग लग गई अकट अब धिन पहले आग लगी हुई थी उत्रा خंड के जगलों बें आग लगी हुई थी तो अरावली वली वलित परवत है जिनके चटाने मुख्य रूप से वलित परपटी जब दो अभिसारी प्लेटे आपस में टकराती है और एक दूसरे की और गती करती है तो वलित बन जाती है आपस में दो प्लेटे एक प्लेट इधर से आई इधर से टकरा के ऐस तरिके से उंचे उट गई है ठीक है दीरे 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 पाहड जो ना टूट टूटके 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 चोटे होने लग जाते हैं ये और गुजरात की हिमत नगर से दिल्ली तक 800 किलोमेटर की दोरी तक हर्याना राजस्तान गुजरात दिल्ली इनको सब को कवर करती है ये और दिल्ली से हरिदवार तक जो ना लगब पान सो साथ किलोमिटर इसका लंबा विस्तार है हर्याना में सबसे उंची चोटि है दोसी की पाहड़ी में डानी कुलताजपूर है और अभी उत्राखंड के जंगलोंहें तो उन्होंने पता है क्या pagS society wars and everything . पिरॉल लाओ पैसा पाओ पैसा स्टार्टकरन वह उत्राखण सरकार ने पिरॉल सुकुपत्य आध्यान को तो और जो सुकिपत्य को देगा उन तो पिरुल लाओ पैसा पाओ योजना चलाई है ताकि जादा से ज़दा लोग यह सुखे पत्ते यहां से सफाई कर ले और इसके वज़े से आग जंगलों में ना लग पाए अर्याना के किस जिले के खंडालवा गाओं में करीब 5000 साल पुराना सिवलिंग है तो 5000 साल पुराना सिवलिंग जो है यह है कैथल के अंदर है इस मंदिर का इतियास भगवान राम के पुरुज राजा कट्वांग से जुड़ा हुआ है और भगवान राम से 10 पीडी पहले उन कुछ पुराने सवाल आपको पिछली क्लासिस में पढ़ाएं वो याद करवा रहा हूं कौन हर्यानवी हर्याना ग्राम सचेशन के सेर्पा बने हैं सुनिल जागलान किस हर्यानवी को मास्टर दिनानात पुरुसकार से समानित किया गया है रंदी फुड़ा इसका ठीक अंस हुआ है इसका भी अंसर आप मुझे कमेंट में करना ठीक है चलो थैंक यू सो मच स्टे हैपी स्टे हैल्दी मिलता हूँ आपको मैं अगली क्लास में रादे रादे